अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। इसमें हम शुरू में हस्ब मामूल चंद बातें करेंगे और फिर इंशाअल्लाह ताला अमली तौर पर programming करेंगे। तो बातें कुछ ये हैं कि पिछली वीडियोस मैंने देखी हैं, उस पर व्यूज़ तो आ रहे हैं, लोगों के लोग वीडियो को देख रहे हैं, लेकिन कमेंट जो है वो इतने ज़्यादा नहीं की जा रहे। जबकि मैंने पिछली वीडियोस में ये रिक्वेस्ट की थी कि आप कमेंट में कुछ ना कुछ लिख दें, ओके भी लिख दें तो आप तो मुझे तब भी थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाएगा कि कितने लोग वीडियोस को सीरियस होके देख रहे हैं। तो बाकी आपसे ये भी रिक्वेस्ट थी कि आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें। तो उसमें ये होता है कि आपको जब थोड़ी सी रिएक्शन मिलता है ना अपने एक्शन का, तो उसमें फिर आपको मोटिवेशन मिलती है। तो उसमें फिर यह है कि आप मज़ीद शौक़ से अच्छी अच्छी वीडियोस बनाते हैं। और अगर आपको पज़ीराई नहीं मिलती, नज़र नहीं आते आपको कोई प्रोग्रेस कुछ होते हुए, कुछ कमेंट्स लगता है लोग इतना फ़ायदा नहीं उठा रहे, तो फिर आप फिर इसमें यह भी हो सकता है कि ये जो सीरीज़ मैंने शुरू की है कि mobile phone के ऊपर programming, Computer Programming सीखने वाला, तो इसको हो सकता है फिर ख़त्म भी कर दिया जाए। तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि ज़रूर आप इस पे ध्यान दें। तो अमली तौर पे हम शुरू करते हैं। आपने अगर अभी तक अपने मोबाइल पर ए कोड के नाम से ये ऐप इंस्टॉल नहीं की तो इसको ज़रूर इंस्टॉल करें। प्ले स्टोर में जाएं और ए कोड आप इसी तरह जिस तरह यहाँ पे आपको सामने स्क्रीन पे नज़र आ रहा है इकट्ठा लिखा हुआ ए कोड, और इसका आइकन भी नोट कर लें तो आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लें। तो इसको मैं स्टार्ट करता हूँ, क्योंकि अगर आप इसको इंस्टॉल करके मेरे साथ साथ नहीं चीज़ें करेंगे तो फिर सीखना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। तो इसमें हम देखते हैं कि जो हमने लास्ट टाइम हमने जो एग्ज़ाम्पल की थी, तो इस एग्ज़ाम्पल में इसकी आउटपुट मैं एक मिनट आपको दिखाता हूँ। तो इसमें हम इन ऐप इसको रन करते होते हैं, प्ले बटन पे मैं क्लिक करता हूँ। तो मैंने आपसे ये चीज़ डिस्कस की थी कि जब विड्थ क्योंकि अमूमन एक महदूद होती है तो उसमें ये ऑटोमेटिकली नेक्स्ट लाइन पे शिफ्ट हो जाता है। तो हमने इसमें देखा कि इसमें ये लिखाई जो है नेक्स्ट लाइन पे शिफ्ट नहीं हो जाए, मुझे ये इसको स्क्रॉल करना पड़ रहा है।
टैप करके उंगली ना राइट और लेफ़्ट में इसको कर रहा हूँ। तो ये रूटीन से हट के एक चीज़ थी। तो इसको वीडियो बनाने के बाद मैंने भी नोट किया है। तो दोनों बातें अपनी जगह दुरुस्त थीं। ये जो इसका आउटपुट आ रही है ये भी ठीक है और जो मैंने बात की थी वो भी ठीक थी। मैंने जो बात की थी वो हम जो आम सेंटेंस लिखते हैं उस हिसाब से बिल्कुल ठीक थी। तो आम जो सेंटेंसेस होते हैं उसमें ये है कि कुछ वर्ड्स होते हैं और उनके दरमियान स्पेसेस होती हैं, जबकि ये जो हमने टेक्स्ट लिखा है ये सारा का सारा एक ही वर्ड के तौर पे हो रहा है, क्योंकि इस पर स्पेस हमने नहीं डाली, तो इस वजह से ये इसमें वो नेक्स्ट लाइन पे ऑटोमेटिकली शिफ्ट नहीं हुआ। तो इसमें हम क्या करते हैं कि जहाँ पे हमने जिस तरह के ये ए डाला हुआ है, इन जगहों पर हम ए की जगह इन जगहों पर हम स्पेस डाल देते हैं, क्योंकि एक मकसद ये भी था ना कि हमें अंदाज़ा हो कि तकरीबन सौ के करीब ये हमने टाइप किए थे करेक्टर्स। तो इसको हम अभी इसमें भी देख रहे हैं कि ये शिफ्ट ये करता जा रहा है। तो ये ऐप जो है इसको भी साथ साथ आप इसकी ऑप्शंस जो हैं वो चेक करें, क्योंकि ये आपकी जो भी डेवलपमेंट इन्वायरमेंट है उसके बारे में आप जितना जानते होंगे, जितना आप जो भी programming language इस्तेमाल कर रहे हैं उसके कीवर्ड्स के बारे में जितनी भी ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात होगी उतना ज़्यादा से ज़्यादा आप उसमें अच्छा काम कर सकते हैं। तो इसको हम सेव करते हैं और फिर ये प्ले बटन पे क्लिक करके इसको रन करते हैं और इन ऐप करते हैं। आ, तो जैसे कि हमें तवक्को थी ये उसी तरह रिज़ल्ट आ गया, क्योंकि यहाँ पे जिधर मैंने ये टैप किया है यहाँ पे ये नेक्स्ट स्ट्रिंग नहीं आ सकता था, तो ऑटोमेटिकली वो नेक्स्ट लाइन पे शिफ्ट हो गया। आ, तो ये हम कुछ इस तरह के टेक्स्ट लिख के हम सीख रहे थे कि किस तरह हम डिस्प्ले कर सकते हैं वेब पेज के ऊपर, जो डॉक्यूमेंट है उसके ऊपर हम किस तरह कुछ भी लिख सकते हैं। तो इसमें कुछ चीज़ें आपसे मैं और बताता हूँ। अभी तो हमने ये लाइन एक दफ़ा लिखी है, तो इस लाइन को आप एक से ज़्यादा दफ़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी सहूलत के लिए। जैसे कि मैं यहाँ पे एक स्ट्रिंग लिखता हूँ, एक मशहूर स्ट्रिंग है, वैसे जो टाइपिंग करते हैं उनको तो पता है, एक quick brown fox jumps Jumps over the over the lazy dog. तो ये हम अमूमन टाइपिंग सीखते हुए ये टेक्स्ट लिखते हैं। तो बाज़ औक़ात आप चाहते हैं कि ये जो स्ट्रिंग अगर ज़्यादा लंबा हो, मिसाल के तौर पे मैं यही स्ट्रिंग कॉपी करके इसको एक लाइन और मैं इसको कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैं ये कॉपी कर रहा हूँ इसको और ये कॉपी करता हूँ और साथ में यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ। पेस्ट के लिए आप ये एक पेंसिल साइन यहाँ पे आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो इस मेन्यू में आपको ये पेस्ट की ऑप्शन मिल रही है। तो यहाँ पे स्ट्रिंग देखें, एक्स्ट्रा वो कॉपी हो गई थी, इसको मैं कोटेशन मार्क इसको मैं ख़त्म कर देता हूँ। तो बाज़ औक़ात आप ये चाहते हैं कि ये इस तरह बहुत सारा टेक्स्ट लिखा हुआ आ रहा है तो ये मल्टीपल लाइंस में अगर मैं इसको कर दूँ, तो जैसे कि इस जगह पे मैं अगर एंटर दबाता हूँ तो एक तो आपको कलर यहाँ से, क्योंकि ये प्रीव्यू भी दिखा रहा है तो इससे भी अंदाज़ा हो रहा है कि ये कुछ गड़बड़ हुई है, ऊपर वो कलर टेक्स्ट और आ रहा है। तो इसको हम रन भी करेंगे तो ये उस तरह रिज़ल्ट नहीं आएगा, बल्कि हम यहाँ पे इसके कंसोल में देखेंगे तो यहाँ पे यानी जो भी उसको टेक्स्ट नज़र आया उसको ये समझ नहीं सका है। उसकी वजह ये है कि यहाँ पर आके इसने इसके बाद जो नेक्स्ट लाइन है ये हमने डाली है तो इसमें ए लिखा हुआ है। तो जब इसको वो रन करता है तो वो देखता है कि ये ए JavaScript में क्या चीज़ है, कोई इसमें ऑब्जेक्ट है, कोई कीवर्ड है, क्या चीज़ है, तो इसको नहीं मिलता, तो फिर एरर जनरेट हो जाता है। तो अगर ऐसी सूरत हाल हो तो फिर उसमें आपने ये करना है कि जिस तरह यहाँ पे हमने यहाँ पे ये जो डॉक्यूमेंट डॉट राइट का फंक्शन है ये एक से ज़्यादा दफ़ा आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको क्लोज़ करता हूँ जैसे कि हमने पहले लिखा हुआ था। तो इसी तरह बाकी जो टेक्स्ट है डॉक्यूमेंट डॉट राइट ये आप रिपीट कर सकते हैं एक से ज़्यादा दफ़ा, जितनी दफ़ा आपको ज़रूरत है। तो इस चीज़ को मैं यहाँ पे कॉपी करता हूँ और यहाँ पे शुरू में आके मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ और वही पेंसिल बटन पे आइकन पे क्लिक किया और यहाँ पे पेस्ट पे क्लिक कर दिया। <clears throat> तो अब देखें, अब ये यहाँ पे हम एक से ज़्यादा स्पेसेस भी डाल सकते हैं। तो कभी-कभी ये है कि आपकी कोड को आप आसान पढ़ने में लगने के लगे, उसके लिए आप बीच में ये एक्स्ट्रा लाइंस और स्पेसेस डालते हैं, तो उसमें फिर काम करना आसान हो जाता है। तो इसमें हम भी कलर जो है उसकी वजह से भी हमें समझ आ रही है कि ये ठीक ही नज़र आएगा। तो इसको हम रन करते हैं और इन ऐप क्लिक करते हैं तो ये हमारे पास टेक्स्ट डिस्प्ले हो गया। लेकिन इसमें अब ये चीज़ नोट करें कि वहाँ पे हमने दो लाइनों में लिखा है, जबकि इसमें ये ऐसे ही एक लाइन में आ गया है। और बल्कि ये जो लेज़ी डॉग है इसके बाद स्पेस भी नहीं है, तो इसके लिए ये है कि आपने स्पेस डालनी है इस तरह की। अगर दो लाइनों में, तीन लाइनों में ये यानी डॉक्यूमेंट डॉट राइट का फंक्शन आप एक से ज़्यादा दफ़ा देख रहे हैं तो उसमें फिर आप <clears throat> जो आखिरी लाइन है यहाँ पे आप स्पेस डाल दें, या जो दूसरी दफ़ा जब आप लिख रहे हैं डॉक्यूमेंट डॉट राइट को यहाँ के इसके शुरू में स्पेस डाल दें, तो ये आपको ख़ुद से डालनी होगी। और अगर आपको ये डॉक्यूमेंट डॉट राइट फंक्शन की समझ नहीं आ रही तो आप मेरी पहले पुरानी जो वीडियोस हैं चंद वो देखें, क्योंकि ये एक सीक्वेंस में हम सीखते हुए आ रहे हैं। और मैं इस कोर्स को इस तरह से कोशिश कर रहा हूँ कि अगर आपने कंप्यूटर साइंस बिल्कुल नहीं पढ़ी हुई, programming बिल्कुल नहीं पढ़ी हुई, पहली दफ़ा आप सीख रहे हैं, तो मेरी कोशिश ये है कि आपको फिर भी समझ आए और आप programming सीख सकें। और ये चीज़ मैं पहले भी बता चुका हूँ वीडियोज़ में, लेकिन अभी फिर दोहरा देता हूँ। मेरा इस कोर्स में कोशिश ये है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा programming की समझ आए और जो JavaScript लैंग्वेज है इसको सिखाने की तरफ मेरा फोकस नहीं है। इसी वजह से आप देखेंगे कि इसमें प्रोफेशनली अगर आप coding के हिसाब से देखें तो इसमें आपको गलतियाँ नज़र आएंगी, क्योंकि जिस तरह का ये हमने पेज बनाया है टेम्प डॉट एच टी एम, तो एच टी एम एल डॉक्यूमेंट इस तरह स्टार्ट नहीं होता है। इसमें हमने कोशिश की है कि कम से कम हम कोड लिखें और ज़्यादा से ज़्यादा programming सीखें, तो हमारा जो फोकस है वो programming है, तो इसी वजह से हमने कम से कम कोड लिखा है। <clears throat> तो यहाँ पे इस तरह आप जिस तरह के ये मैंने अब दो लाइनों में ये लिख लिया है, इस तरह आप कई लाइनों में इसी तरह डॉक्यूमेंट डॉट राइट का फंक्शन लिख के coding कर सकते हैं। तो अभी तो यहाँ पे हम <clears throat> स्ट्रिंग्स को लिख रहे हैं, कोटेशन के अंदर हम लिख रहे हैं। <clears throat> तो मैं आपसे ये चीज़ देखता हूँ कि आपके पास डाटा जो होता है वो दो तरह का होता है, एक न्यूमेरिक डाटा होता है और एक स्ट्रिंग्स होती हैं, यानी कि इंग्लिश में कुछ भी सेंटेंसेस। तो इसमें हम यहाँ पे अभी न्यूमेरिक डाटा में कुछ भी लिखते हैं और इसको हम रन करते हैं, तो ये आपको स्ट्रिंग मतलब स्ट्रिंग तो पहले नज़र आ रही थी और ये इसमें जो न्यूमेरिक डाटा है उसको भी आप शो करवा सकते हैं। तो हमारे पास दो तरह के डाटा हैं, एक न्यूमेरिक डाटा और एक स्ट्रिंग। तो अभी हम इसमें चीज़ एक देखते हैं कि आपको बाज़ औक़ात डाटा स्टोर करना पड़ता है किसी जगह, जैसे कि अगर आप अलजबरा आपने पढ़ा है, वहाँ पे हम इक्वेशंस पढ़ते हैं जिसमें A plus B plus C इस तरह सॉल्व करनी होती हैं, तो इसका कंसेप्ट थोड़ा बहुत उससे मिलता जुलता है कि वेरिएबल वेरिएबल की हमें programming में ज़रूरत इसलिए पड़ती है कि उसके अंदर हमने कुछ ना कुछ वैल्यू स्टोर की होती है, चाहे वो न्यूमेरिक वैल्यू हो चाहे वो स्ट्रिंग हो। तो जिस तरह अभी हमने यहाँ पे वन टू थ्री प्रिंट करवाया है, इसको आप देख सकते हैं ये प्रिंट करवा रहा है। तो इसी तरह इससे आप किसी जगह इसको स्टोर करके आप फिर programming में उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वेरिएबल का ये सीखना कंसेप्ट जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें फिर आप क्योंकि इसको coding में इस्तेमाल करते हैं variables को, तो variables JavaScript में इस्तेमाल करना बहुत आसान है। तो मसलन मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ वी ए आर, नाम आप अपनी मर्ज़ी का यहाँ पे दे सकते हैं। इसमें यह है कि आपका नाम स्ट्रिंग मतलब जो करेक्टर्स हैं अल्फ़ाबेट्स उससे स्टार्ट हो, बाद में आप न्यूमेरिक साथ में वन टू थ्री अंडरस्कोर इस तरह के कुछ करेक्टर्स आप साथ लगा सकते हैं। तो इसमें वी आर वन हमने लिखा है और जब भी आपने किसी वेरिएबल में वैल्यू स्टोर करनी हो तो उसमें आप इक्वल साइन डालेंगे इसके राइट साइड पे वेरिएबल की, और जो भी वैल्यू आपने उसमें स्टोर करनी है और वो आप वहाँ पे राइट साइड पे लिख दें। अब ये वैल्यू जो है वो स्ट्रिंग भी हो सकती है, कोटेशन के अंदर हम इस तरह कुछ लिख सकते हैं, या फिर हम इसी तरह, बल्कि यहाँ पे हम फोर फाइव सिक्स लिखते हैं। तो ये हमने लिख दिया है और अभी हम इसको रन करके चेक करते हैं तो हम देखते हैं कि ये रिज़ल्ट वही आ रहा है जो कि पहले हम रन कर रहे थे, तो वन टू थ्री आ रहा है। उसकी वजह ये है कि यहाँ पे हमने जो वेरिएबल में वैल्यू स्टोर की है फोर फाइव सिक्स, ये न्यूमेरिक डाटा ये V A R one variable में स्टोर हो गया है। ये समझ लें कि एक जैसे हमारे पास अलमारी है जिसमें आप चीज़ें महफूज रखते हैं, तो उसमें छोटा सा एक खाना है, उसका उस खाने को नाम आपने एक दे दिया है वी ए आर वन, तो उसके अंदर आप कुछ भी चीज़ें रख सकते हैं। न्यूमेरिक कुछ डाटा है, कुछ स्ट्रिंग्स है, चॉकलेट्स हैं, तो यहाँ पे हमने इसमें न्यूमेरिक डाटा रखा है। तो इसको जब हमने इस्तेमाल करना है तो इसमें हम उस वेरिएबल का नाम लिख देंगे। जैसे कि नाम इसका वी ए आर वन है तो हम यहाँ पे वी ए आर, और यहाँ पे आप देखें इस जो ए कोड की I D E है, जो एडिटर है इसका, ये coding लिखने के लिए ये हमें खुद ही ये सहूलत दे रहा है कि आप इसमें से सिलेक्ट कर ले। तो इसमें ये वी आर वन लिखा हुआ है, इसके ऊपर मैंने क्लिक किया तो ये इधर सेलेक्ट हो गया। तो इसको अभी मैं रन करता हूँ। वैसे तो साथ साथ ये कि आप सेव भी करते रहें, तो अभी ये ठीक डाटा शो करवा रहा है। तो यहाँ पे सीखने वाली, समझने वाली बात, <clears throat> माजरत, सीखने और समझने वाली बात यह है कि आप कुछ भी करेक्टर्स लिखते हैं इंग्लिश के ए बी सी जेड तक, और उसके साथ आप नुमेरिक भी लगा सकते हैं, अंडरस्कोर भी लगा सकते हैं, और उस वेरिएबल में वैल्यू स्टोर करनी है तो इक्वल साइन डालते हैं और राइट साइड पे वैल्यू डालते हैं। और वैल्यू कुछ भी हो सकती है, नुमेरिक भी हो सकती है, जैसे अभी ये नुमेरिक वैल्यू है, और कोटेशन के अंदर स्ट्रिंग भी दे सकते हैं। और जब वेरिएबल की वैल्यू आपने रीड करनी है तो उस वक्त आप सिर्फ वेरिएबल का नाम लिख देते हैं। और बिलफर्ज अगर हम इसी वेरिएबल की वैल्यू को किसी और जगह स्टोर करना चाहते हैं तो उसमें हम मसलन एक और वेरिएबल का नाम हम लिख देंगे वी ए आर, मिसाल के तौर पे टू लिख देते हैं। और जिस तरह के नॉर्मल है कि हम वेरिएबल को वैल्यू असाइन कर सकते हैं, इक्वल साइन की राइट साइड पे वैल्यू हो तो वो वैल्यू खुद एक वेरिएबल भी हो सकता है। तो इसमें जैसे वी ए आर वन को मैं मुंतखब कर लेता हूँ। तो ये अगर इस इस लाइन को अभी देखिए डुप्लीकेट करना है तो यहाँ पे नीचे जो बार आ रही है, यहाँ पे एक तो इसमें एरोज़ देखें आप बने हुए अप और डाउन एरो, ये नीचे जो कुछ आइकन्स आ रहे हैं ना, तो इसमें आप देखें कि ये एरोज़ बने हुए हैं, एक के साथ लिखा हुआ है एम, ये ये कि ये लाइन को मूव कर सकता है, मतलब इस लाइन को मैं ऊपर लेके जा सकता हूँ, डाउन कर सकता हूँ। और नेक्स्ट जो सी के साथ लिखे हुए हैं ये इसकी कॉपी बना देगा। तो क्योंकि मैंने ये पूरा सेंटेंस लिखना है डॉक्यूमेंट डॉट राइट, तो मैं इसी लाइन को कॉपी कर देता हूँ और ये राइट साइड पे जो सी वाला है ना इस पर क्लिक कर दिया और इसने पूरी की पूरी लाइन की कॉपी बना दी। और ये मूव वाला जो एरो है इसके साथ मैं इसको नीचे ले आया और यहाँ पे वेरिएबल का नाम मैं इसको इसको टू कर देता हूँ। तो अब मैं अगर रन करता हूँ तो मुझे ये डाटा दो दफ़ा लिखा हुआ आएगा, और जिस तरह फोर फाइव सिक्स और फोर फाइव सिक्स। अच्छा, वेरिएबल के डाटा को बाज़ औक़ात ये कि आपको फिर वैल्यू उसकी तब्दील भी करने की ज़रूरत पड़ जाती है। जैसे यहाँ पे हमने शुरू में इसको ये वैल्यू दी है, बाद में आप coding कर रहे हैं, coding में देखिए ये लाइंस लाइंस होती हैं। जिस तरह अभी पहले शुरू में हमने एक लाइन का कोड लिखा था, सिर्फ एक लाइन का, बाद में फिर अब अब हमने एक से ज़्यादा लाइंस का कोड लिख रहे हैं। तो इसमें बाज़ औक़ात आपको वेरिएबल वेरिएबल को वेरिएबल कहते भी इसलिए हैं कि वो वैल्यू उसकी चेंज हो सकती है, फिक्स नहीं होती। तो यहाँ पे अब जैसे हम वेरिएबल वन में कुछ और सेव करना चाह रहे हैं, वी ए आर वन, देखिए ये इसकी लिस्ट में से मैंने निकाल लिया और इक्वल टू, और इसमें हम वन टू थ्री कर देते हैं, वन टू थ्री। तो अब देखें जो शुरू में जो ये वाली लाइन नंबर थ्री के ऊपर राइट लिखा हुआ है, इस वक्त वेरिएबल में डाटा फोर फाइव सिक्स था, तो ये जब प्रिंट करेगा डॉक्यूमेंट के ऊपर, ये राइट करेगा तो ये फोर फाइव सिक्स करेगा। तो यहाँ पे आके इसमें वैल्यू हमने वन टू थ्री कर दी है। तो ये लाइन इस तरह चलेगी कि इक्वल की राइट साइड पे क्या चीज़ है, वेरिएबल का नाम है, तो इसकी जगह इसकी वैल्यू आ जाएगी और वैल्यू अभी क्या है वन टू थ्री। तो ये लेफ़्ट साइड पे जो कि वेरिएबल है वी आर टू, उसके अंदर अब स्टोर हो जाएगा वन टू थ्री और वी आर वन के अंदर भी वन टू थ्री ही है। तो इसको जब हम वी आर टू को राइट करेंगे डॉक्यूमेंट के ऊपर तो ये हमें वन टू थ्री लिखा हुआ आ जाएगा। इसको मैं साथ में सेव भी कर देता हूँ और प्ले बटन पे क्लिक करता हूँ और इन ऐप पे क्लिक करता हूँ। तो ये इसीलिए शुरू में फोर फाइव सिक्स और वन टू थ्री आ गया। तो अभी जिस तरह मैं ये आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ कोड को, इसको हम ड्राई रन भी कहते हैं, यानी इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट किए बगैर ख़ुद से इसको आप जिस तरह कंप्यूटर ने प्रोसेस करना है आप इसको प्रोसेस करें। तो इसके लिए कुछ लोग ये है कि पेपर के ऊपर भी ये प्रोसेस करते हैं प्रोग्राम सीखने के लिए शुरू में, कि पेपर के ऊपर आप ड्राई रन इस तरह करना है कि वेरिएबल के जैसे आप ऊपर पहली लाइन से कोड को प्रोसेस करना शुरू करें ख़ुद से अपने दिमाग में, तो आप पेपर के ऊपर पहले वेरिएबल का नाम लिखें, जो उसकी वैल्यू आई है वो लिखें, फिर नेक्स्ट लाइन को प्रोसेस करें, जो उसमें हुआ है वो साथ में एक आप पेपर के ऊपर एक इस तरह की रेक्टेंगल बना दें जिस तरह की आउटपुट के लिए होती है, और वहाँ पे आपके टॉप लेफ्ट पे जो भी उसकी वैल्यू जिस तरह के यहाँ पे राइट है तो वो वैल्यू लिख दें। इससे नेक्स्ट लाइन पे जैसे कि हम वेरिएबल की वैल्यू तब्दील कर रहे हैं, तो जो आपने पेपर में शुरू में वी आर वन के आगे आपने लिखा था फोर फाइव सिक्स, एक बेशक आप टेबुलर फॉर्म में इसको कर दें, इसको आप कट करके और नेक्स्ट उसकी वैल्यू लिख दें। अब इसमें वन टू थ्री है। तो अब हम चौथी लाइन पे देखें, हमारे पास एक और वेरिएबल आ गया, तो बल्कि ये पांचवी लाइन है, इसमें एक और वेरिएबल आ गया, तो आप उसमें लिखें टेबल के अंदर एक और वेरिएबल लिखें वी ए आर टू और उसकी वैल्यू क्या है, वो उसकी वैल्यू इक्वल है वी ए आर वन के, और वी आर वन में क्या था वन टू थ्री। तो फिर आखिरी अब ये जो लाइन है JavaScript की छठवीं नंबर लाइन, उसमें हम उसको राइट कर रहे हैं स्क्रीन के ऊपर वी आर टू, और हमें पता है कि अभी जब राइट करेंगे तो वी आर टू के अंदर वैल्यू वन टू थ्री है, तो ये प्रिंट हो जाएगा। तो जिस तरह भी हमने ये बातें बातों में हमने खुद इसको रन करके एक्सप्लेन किया है, उसके पेपर के ऊपर आउटपुट बॉक्स के अंदर हमने बनाई है, आप भी इसी तरह जब ये प्रोसेस करते हैं तो इसको ड्राई रन बोलते हैं। इसमें यह है कि सीखने के लिए ये काफ़ी अच्छा है, पेपर के ऊपर आप इसको रन करें और बाद में कंप्यूटर ने तो खैर ऐसे ही रन करना है। इस तरह आप शुरू में ख़ास तौर पर सीख सकते हैं। तो अब मैं आपको थोड़ा सा पिछली वीडियो में जिस तरह के मेरी आपसे बात हुई थी कि मैं स्पेसिंग के हवाले से बताऊंगा, ये वीडियो भी 20 मिनट की हो चुकी है। तो स्पेसिंग के हवाले से मैं अब थोड़ा सा आपको ये ब्रीफ करता हूँ। ये पाँच एक मिनट खैर ऊपर हो जाएगी। कोशिश मेरी थी कि ये 10 से 20 मिनट की वीडियो हो, आ, लेकिन क्योंकि चीज़ें ये ऐसी हैं कि ये एक्सप्लेन करनी होती हैं, क्योंकि आप सीख रहे हैं पहली दफ़ा तो आपको थिंकिंग प्रोसेस का नहीं पता कि programming करते हुए आपके माइंड में क्या आ रहा होता है। तो मेरी कोशिश ये है कि मैं मैं जिस तरह programming करनी है आपके माइंड में क्या क्या चीज़ें आती हैं वो मैं साथ बोल के बताऊं, ताकि आप इस चीज़ की प्रैक्टिस करें और आप भी ऐसे ही थिंकिंग प्रोसेस अपना चेंज करें। तो इसको हम रन करते हैं तो हम देखते हैं कि ये इकट्ठा ही लिखा हुआ आ रहा है, जबकि मैं ये चाहता हूँ कि एक इसमें स्पेस आ जाए। तो एक स्पेस के लिए तो यहाँ पे हम ये कर सकते हैं कि एक और लाइन हम ये, बल्कि यहाँ पे मैं इस लाइन को कॉपी कर लेता हूँ और इस ऊपर वाली लाइन जो आई है इसको मैं एडिट करके यहाँ पे डबल कोट के अंदर मैं इसमें स्पेस डाल देता हूँ। तो ये हमारा जो मकसद है वो स्पेस वाला एक काम ये हो जाएगा। इसको हम रन करते हैं तो एक स्पेस देखें आ गई है। आ, लेकिन जिस तरह पिछली वीडियोस में मैंने बताया था कि यहाँ पे ये एक से ज़्यादा हम स्पेसेस देंगे तो वो नहीं उसमें हमें आउटपुट में नज़र आएंगी। तो उसके लिए मैंने आपको बताया था कि इसमें हम एक कीवर्ड इस्तेमाल करते हैं एक से ज़्यादा स्पेसेस के लिए। तो वो मैं आपको कीवर्ड भी बताता हूँ और नेक्स्ट लाइन पे अगर आउटपुट आपने दिखानी है तो उसके लिए भी मैं आपको बताता हूँ। तो एक से ज़्यादा स्पेसेस जब आपने शामिल करनी है तो उसके लिए जो कीवर्ड है वो आपको थोड़ा सा, ये कुछ चीज़ें देखें मैंने आपसे बताया था कि मेमोराइज़ करने वाली हैं और कुछ चीज़ें आपको समझ के करनी होती हैं। तो ये इसको हम बोलते हैं नॉन ब्रेकिंग स्पेस, तो इसीलिए इसका नाम भी ऐसे ही है N B S P, non breaking S P space के लिए। और इसके आखिर में आपका सेमी कॉलन आ जाएगा। तो इसको हम रन करते हैं। इसके शुरू में एंड साइन भी है। तो इसको अभी हम रन करते हैं तो इसको इन ऐप में देखते हैं तो अभी एक स्पेस आई है, जैसे कि हम वैसे भी एक स्पेस दे सकते थे। तो इसी लाइन को मैं अभी डुप्लीकेट करता हूँ जिस तरह के यहाँ पे। तो अभी हम देखते हैं इसको रन करके, तो अभी आप देखें पहले से ज़्यादा स्पेस आ गई है। तो इसके बजाय कि हम ये दो लाइनों में लिखें ये स्पेसेस, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है कि छोटी सी चीज़ है, ये आपको स्पेसेस इस तरह अगर देनी पड़ जाएं तो। और ये हम देखें यहाँ पे अलग से लाइन में हमने इसलिए लिखा है कि ये अभी हमारे पास जो Variables हैं उनको हम कंबाइन करके भी लिख सकते थे, लेकिन आपकी आसानी के लिए, क्योंकि अभी मैंने आपको इस तरह कंबाइन करना नहीं दिखाया है, अभी आपका बिल्कुल बेसिक है Variables का, तो ये यहीं पे भी हम लिख सकते थे। तो इसको मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ इस टेक्स्ट को और यहाँ पे इसको फिर मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे कॉपी ऑपरेशन थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है।
और चलो ये हमारे पास कॉपी हो गया है और इसको मैं एक से ज़्यादा दफ़ा पेस्ट कर देता हूँ। ऊपर पेंसिल आइकन पे क्लिक किया, पेस्ट पे किया एक दफ़ा, फिर किया दो, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि ये पांच एक दफ़ा मैं करूँ, ज़्यादा स्पेस हो आपको एकदम वाज़ेह तौर पे नज़र आएगा। तो इसको मैं रन करता हूँ तो ये देखिए आपको काफ़ी सारी स्पेस नज़र आ रही है। तो अच्छा, अभी आपको दूसरी चीज़ एक और चीज़ मैं बताता हूँ कि नेक्स्ट लाइन पे जाने के लिए जो एक चीज़ थी वो थी आपको एक टैग इस्तेमाल करना पड़ता है, क्योंकि ये आउटपुट जो भी रन हो रही है ये क्योंकि एच टी एम एल की फॉर्म में हो रही है। तो एच टी एम एल का हमने देखा है जिस तरह एक टैग हमने ये स्क्रिप्ट का इस्तेमाल किया हुआ है, और ये आपको मैं दूसरा टैग बता रहा हूँ कि किस तरह आप ब्रेक लाइन ब्रेक कर सकते हैं। तो ये ब्रैकेट, ये हम छोटी ब्रैकेट्स डालते हैं, एंकल ब्रैकेट्स बोलते हैं, ये डालते हैं और उसमें बी आर लिखते हैं। तो ये बेसिकली एच टी एम एल का एक टैग है। तो इसमें जो भी हम राइट करते हैं वो हम एच टी एम एल लिखते हैं। एच टी एम एल में सिंपल स्ट्रिंग भी हो सकते हैं, जिस तरह के हम पहले शुरू से ही ये राइट करवा रहे हैं। न्यूमेरिक वैल्यू भी हो सकती है, जिस तरह के अभी थोड़ी देर पहले हमने कराई है, और ये भी एक स्ट्रिंग है। तो इसको हम रन करते हैं, तो इन ऐप भी रन करते हैं और ये देखते हैं कि नेक्स्ट लाइन पे बाकी आ रहा है। और क्योंकि जो पहले हमने राइट किया है वो बाय डिफ़ॉल्ट टॉप रो से स्टार्ट करता है, टॉप टू बॉटम ये फ्लो होता है और लेफ़्ट टू राइट होता है। तो पहले आपने जो भी लिखा वो टॉप लेफ़्ट पे लिखा गया, और फिर बी आर का देखिए नेक्स्ट स्टेटमेंट ये आई बी आर की, और इसलिए ये ब्रेक हो गई, नेक्स्ट लाइन पे आ गया। इसके बाद जो हमने राइट करवाया है वो फिर नेक्स्ट लाइन पे इसलिए शो हुआ है। तो इस वीडियो को हम यहाँ पे क्लोज़ करते हैं, तकरीबन पाँच मिनट हो गए हैं। तो इंशाअल्लाह ताला फिर हम नेक्स्ट वीडियो के साथ हाज़िर होंगे, तो फिर उसमें हम इंशाअल्लाह ताला मज़ीद चीज़ें सीखेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।